दामाश्टर प्रकास कलासेस के यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है हम जो उत्तर परदेश सहायक अध्यहपक भरती परिच्छा की प्रैक्टिस सेट को सालब करवा रहे हैं उसका ये अगला प्रैक्टिस सेट आप लोग के मद्ध लेकर आये हैं इसमें भी हम लोग 150 प्रैक्टिस सेट उन विद्यार्थों के लिए है जो सूपर टेट की तयारी कर रहे हैं ठीक तो चलिए देखते हैं देरने करते हुए चलते हैं प्रैक्टिस सेट की तरफ और देखते हैं पहला प्रस्ण और इसमें जो है पहला से पांच्वे तक प्रस्ण जो है ये गध होंगे भढ़ते हैं आगे की तरफ इसको भी पढ़ है। अगर नहीं पढ़ पाते हैं तो वीडियों को रोक करे तब लीजागा ठया ये भी पढ़ लीजिए चलते हैं प्रश्ण के तरफ और प्रश्ण में पहला प्रश्ण जो पूछा गया है इसमें पूछा गया कि आणुप इस फोटक को मानवतावाद की मर्यादा देना तभी संभव है जब व्यक्त की क्या हो जाए चलिए देखते हैं आपसन में क्या सही होगा इसका तो आप लोग गद्यांस को पढ़े हैं एंसर दें कौन सा होगा ए बी सीडी की रोप में आपसन की रोप में जो है एंसर लिख सकते हैं ठीक तो इसका कौन सा एंसर सही है रेत नमबर शी आपका बिर्कुल राइट एंसर सही है इसका और लेते हैं इसी के साथ अगला प्रश्ट अगले प्रश्ट में है आधूनिक मानो विकास को सर्वांगिर नहीं कहा जा सकता क्यों कि तो क्यों नहीं कहा जा सकता शलिए आपसन परते हैं तब पता चल जाएगा क्योंकि हम लोग गध्यांस को पढ़ी चुके हैं इसलिए संकालू है क्योंकि चों संकालू है चलिए देखते हैं उमीद है कि आपसन आपको दिख रहा होगा तो ये जो संकालू है उसमें वह विज्ञान की विध्वन्षक सक्तियों से भवीत है ठीक तो आपसन नमबर पहला बिरकुल राइट एंसर होगा इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्ण में है मानो जीवन को भसमा सुर बनाने से कैसे रोका रोक सकता है तो चलिए बताइए आप लोग गभद्यांस को पढ़ी लिए हैं बताइए इसका कौन सेंसर होगा बताते रहें एंसर कमेंट बाक्स में आप लोग फटाफाट एंसर लिखते रहें तो इसमें आपसन जो है डी सह होगा क्योंकि नैतिक आत्मिक मूल्यों को बिकसित करके जो है ये रोका जा सकता है ठीक तो आपसन नमबर डी विरकुल राइट एंसर होगा इसका अगला प्रशन लेते हैं अगला प्रशन और यह इस फाल प्रशना है जो कि जीवन का परिशीम भहतिक विकास है यही बिज्ञान ध्रित सिच्छा की सारबस्यादिक महत्रपूर देर है आपसों नमबर सी आपका विरकूराइटेंशर बन जाए यहापर इसी के साथ लेते हैं अगले प्रश्ण को अगले प्रिष्ण में है आपका जो की बिलोम सब्द बताना है और वो शब्द है अरवाचीन तो अरवाचीन का बिलोम सब्द क्या होगा इस प्रिष्ण में यही पूचा गया है चलिए आप यहां से आप लोग को पांसे दर सेकंड का समय मिलेगा एंसर देने के लिए comment box में अगर देना चाहते हैं तो लिख सकते हैं अन्यथा अपने मन में बनाते रहे हैं जिससे आपको एंसर याद होता चले ठीक तो इसका जो है जो बिलॉब सब्द होगा वह आपका हो जाएगा प्राचिन अर्वा चीन का विनों सब्साइब प्राचीन होता है याद रख्यगा इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्ण को आगले प्रश्ण कि तरप और इस प्रस्ण में है कौन सा सब्साइब थसम है आग्र्ष है त्णस्व बताना हैं आपको यहां पर तो यह अग्र्ष जो लिखा गया है यह आपका सब्द है सी आपके यहां परइट है जईएगा ठिक चलिए अगले अग्ले प्रिष्ड में हैं कहुं सा शब्द आखका प्रयाबाची नहीं है तो तीन तो आँख के प्रियावाची है एक नहीं है वो कौल सा है यही बताना है इसमें चछु दिरिक अच्छी यातुल तो इसमें ये अतुल जो है ये आपका आँख की प्रियावाची नहीं है बाकि ये तीनों जो है आग की प्रयावाची हो जाएगी ठीक क्योंकि इसमें नहीं खा गया है अतुल डी आपसन आपका विर्कुल राइट एंसर हो जागाट अगर बात करते हैं अतुल किसकी प्रयावाची है तो ये अनुपम अप्रतिम अदुतिय अपूर ये सब सारी जो है इसके प्रयावाची ठीक चलिए अगले प्रस्ट में है भारतेंद हरिश्यन्द का काउंसा नातक बंगला भाषा में अनुधित है तो आपसन तो दिखी रहा होगा विद्या सुंदर है चंद्रा वली है नई चाल में धली उसके बाद फिर कभी बचन सुधा है तो इसका आपसन जो सही होगा वो पहला ही आपसन विद्या सुंदर बिल्कूर राइट एंसर हो जाएगा आपका पहले आपसन के साथ बढ़ेंगे अगले प्रस्न पर अगला प्रस्न है अल्प प्राण धुनियों का शमू कौन सा है और अल्प प्राण धुनियों में जो आपके आएंगे वो असपर्सि बंजन के पहला तीसरा और पाच्वन वरन जो है वो आते हैं ठीक नहीं रखिएगा तो चलिए इसका आपसन जो सही होगा वो बी आपसन चा और फिर जा और यह जो है बी आपसन आपका सही होगा यह ज कुसरा और चौथय की बात करते हैं तो महा प्राण के अंतरगत आते हैं जैसे कि इसमें पहला वर्ड यह है उसके बाद तीसरा प्लिते हैं प्रशनिका में शर्वा शिख ए June 40 अंतिम सब्द एकसा हमता है है कि हम अच्छा प्रश्ण है हिए इसका अपसन नंबर आपका पहला कुंडलीया जो लिखा गया है ये कुंडलिया जो हैं इसके पहले और अंतिम सब्द जो होते हैं वो एक जैसे होते न closes आपर इनमें कुल छे चेरण होते हैं ठीक है ये भी दियान रखियागा कितने चरण होते हैं छे चरण होते हैं अगले प्रस्त कि तरब बलते हैं अगले प्रस्त में आसुरक्षित ये सब्द जो लिखा गया है आसुरक्षित में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है तो आपका जो मूल सब्द है वो है उसको हम लोग कह सकते हैं कि ये जो है रक्षित कह सकते हैं ठिक तो इसमें आ भी लगा है और सू भी लिखा रक्षित में आ और सू दोनों लगा है तो सी आपसन यहाँ पे आ प्लस सू ठिक तो सी आपसन विर्कुल राइट एंसर हो जाएगा इसे के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्ण की तरब अगला प्रश्ण है देव जो महान है यह किस समास का उदाहरन है तो यह उदाहरन जो है वो आपका किस समास का उदाहरन होगा तो यह समास जो है वो करमधारा समास का पहला आपका विल्कुल राइट एंसर हो जाएगा इसका और इसे के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्ण के तरब अगले प्रस्ण में है अनुवी इच्छन का संधी विच्छेद काओं सा है शंदी विच्छेद करना है इसमें तो अनु प्लस इक्षण पहला ही आपसन आपका सही हो जाएगा इसका संदी विच्छेद जो है अनु इक्षण का पहला ही सही होगा ठीक तो आपसन इसका ही सही हो जाएगा और इसी के साथ लेंगे अगले प्रश्ण में अगले प्रश्ण है मैं कहा गया है कि बैल नकूदे कूदे तंगी तो यहाँ पे आपका आपसन D सही हो जाएगा क्योंकि स्वामी के बल पर सेवक को जो साहस होती है उसको जो एहसास मतलब कह सकते हैं या गर्म होता है वो D आपसन आपका विर्कुल इसका कहावत का थोटा ठीक D आपसन पिर्कुल इसरो हो जाएगा इसी के साथ बढ़ेंगे अगले परस्न और इस परस्न में जो है संस्कीत के इसलोक लिखे गया है इसको पढ़िए और उसके बाद जो है नीचे जो है इसका एंसर देना है ठिक 16 से 20 तक तो यह पहला दूसरा तीसरा जो लिखा गया है पहले इसको पढ़न लिते हैं आप लोग चलिए उमीद है पढ़नी होंगे उसके बाद फिर यहाँ पर दूसरा और तीसरा पढ़ेंगे बढ़ेंगे एकले तरफ और आप लोग नहीं परफा रहे होंगे तो वीडियों को रोक करके पढ़ लिजिएगा चलिए आवर नीचे चलते हैं उमीद है कि इसको भी पढ़ लिए होंगे यह भी पढ़ लिए होंगे चलिए यह तो बहुत लंबा चोना दिया गया है ठीक चलिए इसको भी पढ़ लेंगे आगे बढ़ेंगे तो इसको भी पढ़ लेंगे समय नहीं है इसलिए थोड़ा तेजी की साथ चल रहे हैं आप लोग वीडियों को रोक करके पढ़ लिएगा उसके बाद एंसर देने का परियास करिएगा ठीक तो 16 नंबर पे चलते हैं प्रस्ण पे तो इसमें जो आपसन सही होगा आप लोग इसको पढ़िएगा बताइएगा कौन सेंसर सही है कमेंट करके तो इसमें एड़ी जो है आग्यानम विर्कुल राइट एंसर होगा आपका डी आपसन इसका 16 का सही होगा बढ़ेंगे 17 की तरफ और 17 में चलिए आपसन और प्रस्ण दोनों दिखे कोसिस करते हैं हम थोड़ा छोटा हो गया है लेकिन दिख रहा होगा तो इसका आपसन नमबर भी विर्कुल राइट एंसर हो जाएगा अगले प्रश्ण में है जो एंसर होगा वह आपका बी आपसन विर्कुल राइट एंसर भी एंसर हो जाएगा ठीक है मी आपσन सही होने के साथ बढ़ेंगे 19 की तरफ और 19 में आप्सन जो सही होगा आपका वो बी आप्सन सही हो जागा मिलान करते रहे हैं आप लोग और इसमें बीस नंबर में चेलिए थोड़ा छोटा हो गया है लेकिन प्रश्ण और जो है आप्सन सारे दिख रहे होंगे तो इसका आप्सन भी विर्कुल राइट एंसर हो जागा ठीक बीस प्रश्णों को हम लोग इंदे के कर चुके हैं बढ़ेंगे अगले प्रश्ण की तरफ जो की किश्वा प्रश्ण है और किश्वा प्रश्ण में कहा गया है बिजातिय पद का चैन करना है बिजातिय पत का दातपर है कि तीन एक समान है और एक इसमें से भिन्न है अलग है तो उसका जो है यहाँ पे हम लोग चैन करना है तो पहला जो लूता लिखा गया है यही सबसे अलग है बाकि यह तीनो जो है एला और यह तीनो एक समान है ठीक तो पहला आप्सन लूता वि स्वार की बिस्वम्ता होने पर भी वरन साम में के कारण अलंकार कौन सा होता है कि वाइस नंबर का अप्शन कौन सा से होगा आप लोग कमेंट करके एंसर दें फटा-फट स्वार की बिस्वम्ता होने पर भी जहां वरन साम में होता है वहाँ पर अनुप्रांस अलंकार होता है आप तो नंबर आपका दी बिर्कुल राइट एंसर होगा इसका दी अनुप्रांस अलंकार हो जाएगा ठीक चलिए अगला प्रस्ट लेते हैं अगले प्रस्ट में हैं अर्थोही अन्या अर्थोही कन्या परकिये यूम उक्त अंस किसे संबंधित है तो 23 का अफ्सन नंबर जो सही हो जाएगा वह अभी अफ्सन विर्कुल राइट एंसर हो जाएगा अगले प्रस्ट कितब बढ़ेंगे अगले प्रस्ट में है संस्क्रिट सिच्छ में कथिन उच्चारन वाली धोनियों के लिए सबसे अधिक महत्पून कौन सा है बी आफ्सन दो आफ्सन यहाँ पर दी रहा ए भी और चलिए चारो उमीद है कि अब चारो आफ्सन आपको दिखा होगा तो इसमें जो सही है वो कौन सा सही है तो यहाँ पर सिच्छ आफ्सन आपका अभ्यास का सिध्धान तो बिर्कुल राइट एंसर हो जागा जो की उच्छारो वाली धोनियों के लिए सबसे धिक महत्पून है जोड़ने वाले तथा अर्थ परिवर्तन करने वाले सब्दान्स को क्या कहते है आधिक का तत्पर है जो पहले लग जाते हैं सब्द के मौसंद जैसे द्हातु जो है जिब से द्हात north जो है उसमें मोSet치 में पहले सब्दल असको उप्सर्गृटक्या जाना जाता है यही आदिकातात्वर है ठीक तो इसमें डिया आपका विर्कॉल वाइटेस हो जाएगा यहां पर एंगलिस के प्रश्णों को हम लोग देखेंगे जो की 26 से लेकर करके तीस प्रश्ण जो है यह आपके पैराग्राफ से लिए गये हैं ठीक है पैसे से इसमें द क्रों के थेख पढ़ी है चलिए इसको भी आर अगर नहीं परबा रहे होँगे तो वीडियों को रोक करके पढ़ लिया करें तो कि क्योंकि प्राग्राफ थोड़े बड़े हैं प्रिजाष टिक पढ़ लिया है चलते हैं अच्रात घपचा इसको भी देख लिजी है कि या हां परक्ष्ण को परस्ट पर है दाप बेशन केंग भी काल आ अला है है तोट्बॉटियों गथ देस्क्रिप्टिव प्रीफ प्रमप्लण में आगले प्र cambi कि देख रहा होगा है अब उत्तर देने का पर्यास करिए तो यहां पर दी आप संद गिवा कैलकुलेटेड इमोशनल रिस्पॉन्स एत आल टाइम्स दी आप संद यहां पर विर्कुल राइट एंस होगा आपका अगला प्रस्न है अगले प्रस्न में है जो पैसेज है उसमें उसका एंटानियम बताना है और यह यह पैसेज में एक सब्द था जेंडरल इसका एंटानियम बताना है यह विलौम शब्द टे G तो यह आप Spron अघ्य편 इसधी आप सामं बर हो जाएंगा को आनर प्रस्न पर लिए जो लिखा गया है कि इन दे कॉंटेक्ट्स डेफेंसिप मीज्स क्या होगा तो नन तीस नंबर का आपसर नंबर दी यहाँ पे बिरकुल रहे टेंसर हो जाएगा एक्स्प्रेसिंग एंगेर ठीक अगला प्रस्ण है तीस नंबर इमोशनल सपोर्ट क्या सजेशन क्या सजेस्ट करता है इमोशनल जो सपोर्ट है यह किसके तरब इंगित करता है यह बताना है इसमें तो यह संपथी है ठीक इमोशनल सपोर्ट जो होता है यह संपथी के तरब इंगित करता है आपसर नंबर आपका दी संपथी विरकुल बश्राश्ण है निर्टीस नंबर प्रश्ण की बात करते हैं तो इसमें जो आई के लर्न प्रम ओर इसी देन इस वीचेश कि तो इसमें क्या गलत है यह बताना है इसमें more easy होगा, ठीक, option number यहाँ पे जो सही हो जाएगा, वो c आपका बिर्कुल right answer होगा, यह easy, ठीक, यहाँ पे यह जो है, यह more easy, सही होगा, के लिए यहाँ पे c आपका बिर्कुल right answer होगा, बढ़ेंगे अगले प्रस्न की तरब, अगला प्रस्न है, point out the sentence इंदा, active voice, तो active voice, कौन सा है आपका, अच्छेली, option दिख रहा होगा, तो पहला ही option यहाँ पे सही हो जाएगा, जो क्यू, why don't you have your eyes tested, ठीक, पहला ही आपका, बढ़ेंगे अगले प्रस्न की तरब, अगले प्रस्न में जो खाल यह स्थान है, इसको आपको feel करना है, तो यहाँ पे क्या feel किय जाएगा, यह बताना है, चार option की रूप में आपको दिया गया है, तो यहाँ पे सिद्धी option आपका, विरकुल राइट एंसर हो जाएगा, ठीक, चलिए, बढ़ेंगे अगले प्रस्न की तरब, अगले प्रस्न में है, कि direct, indirect speech जो sentence लिखा गया है, इसका कौन साइंसर सही हो होगा, तो 34 का option number C, विरकुल राइट एंसर हो जाएगा, जो कि they invited me to go with them, C option आपका यहाँ पे राइट एंसर होगा, इसके साथ अगले प्रस्न पे चलेंगे, तो अगले प्रस्न में आपका यह जो space लिखा गया है, खाली स्थान यहाँ पे खाली है, यहाँ पे क्या भरना ह है, होएन है, देन है, देन, होएन, देन, देन, बट, तो यहाँ पे भी option देन भरा जाएगा, ठीक, रोट देन इट बिगें टू रैन, हेविली, इसके साथ अगला प्रस्न देखेंगे, अगले प्रस्न में है, दक्कारेक्ट फेमनीन आफ राम, राम का बिलों मतलब वो क् है, इस तरी लिंग क्या होगा, यहाँ पर बताना है, सीता होगा, तो यह होगा, यह होगा, यह होगा, यह होगा, यह होगा, तो इसमें 36 नमबर का राम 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 क सामने पहला आप्सन इसका योर्स बिर्कुल राइट एंसर है एगले प्रिश्ट में यहां भी आपका फिल इंदा ब्लैंक करना है यानि खाले स्थान को भरना है आन हो होगा या टू होगा इन होगा या बाई होगा तो आप्सन तो दिखी रहा है आपको तो इसमें भी आन भरा जाएगा ठिक ही इंसाइटेड ऑन सींग डाकुमेंट्स आप्सन नमबर पहला आन विर्कुल राइट एंसर है एगले प्रिश्ट की तरब बनेंगे एगले प्रिश्ट में है करेक्ट रिपोर्टेड फाम दा फ्राम आप दा गिवें सेंटेंस तो इस उसके बाद कामा और फिर इन्वेटेड कामे के अंदर लिखा गया है वर्क हार्ड तो कौन सा इसका आपसन सही होगा चलिए दिखी रहा होगा आपसन उम्मीद है कि सारे आपसन आपको अच्छे तरह से दिख रहे हैं तो यहां पर जो इसका हो जागा वो रभी एडवाइ इसके साथ बढ़ेंगे अगले परस्ट में फिगर आप स्पीच के विशे में बताना है जो कि हर्म पूछा गया है कि हर मदर टू अपां इस अकॉसं फैल्ट प्लीजिंग डिस्ट्रेस तो यह कौन सा पाइट आप स्पीच है पार आप इस पीच है यहां पर चारेंश नंबर का जो आपसं सही होगा वो भी आपसं आपजी मोरान यहां पर हो जाएगा थिक तो आपका विर्कुल राइट एंसर है इसका इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्ण की तरफ और अगले प्रश्ण में कहा गया है कि यह सारे प्रश्णव आ गये हैं यहां पे पूछा गया है कि दीजल इंजिन में इंधर को जुलिद करने के लिए आवस्चे कुछ तापमान किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है अच्छाप प्रश्ण है बादल किस कारण से वाइव मंदल में तैरते हैं तो बादल जो बने होते हैं आपके ये जो है पानी की नन्हे नन्हे छोटे छोटे कणों से बने होते हैं जिसका घनत जो होता है बहुत कम होता है इसी वजह से बादल हलके हो जाते हैं और आसमान में यानि वाइव मंदल में तैरते रहते हैं तो यहां पर भी आपसन निंद घेनत के कारण ऐसा होता हूं ठीक पी आप विरकुल राइट एंसर है और अगले प्रश्ण को लेते हैं अगले प्रिश्ण में है यह इन्सोलेसन जो लिखा गया है जिसको आप लोग आपतन कहते हैं इसका अर्थ क्या है तो यहाँ पर insulation जो कहते हैं यह पिर्थिवी की सता पर पोशिने वाले सूर के जो भीकरण होते हैं उन्हीं को कहा जाता है तो यहाँ पर आपसन आपका बेरकुल B सही हो जाएगा आपतित सौर किरण आपसन नमबर B आपतित सौर किरण बेरकुल राइटेसर होगा इसी के साथ लेते हैं अगले प्रस्ण को अगले प्रस्ण में है किस अभिकिरिया द्वारा रक्त का सुद्धिकरण किया जा सकता है डालसिस है? विद्दूद परासण है असकंदन है, या छहनन है छहानन है। यहां पे आपका सही होगा डालसिस सभी लोग को मालूम है डायलेसिस के कारण ही जो है रक्त को सुध्य किया जाता है ठीक तो आपसर नंबर पहला डायलेसिस विरकुर राइटेंसर है बढ़ेंगे अगले प्रिश्ण के तरफ अगले प्रिश्ण में है वाय मंदल को वास्तर जो इलेक्ट्रान तथा धनायनों से संयोजित हो यहां भी प्रिश्ण में के प्रिश्ण प्रिशर्ण जानते है कि यहां पर जो होता है ज्यसे कि छो रेडियोख करणे होती और प्रावर्तित कर देत थे cuánt की यहां पर यह प्रतिवी प्रसेजिए उनको परावर्तित परावर्तन जो है करता है ठीक तो भी आप सनायन मंडल आपका बिल्कुल राइड अंसर होगा अगला प्रशन है यद यह बर्फ पर जल को सून डिगरी सेस्ट आप पर रखा जाए तो क्या परिवर्तन होगा अच्छा प्रशन प्रशने तो इसमें आप संब्स नंबर आपका सी बिल्कुल सही होगा कोई परिवर्टन नहीं हो पाएगा ठीक आप सन्बिल्कुल राइड प्रशन आगला प्रशन में है मानोसरीर में कौन सी ग्रंथी-प्यूस ग्रंथी से अस्थ्रावित हार्मोंसों का नियंतर्ण करत बहुत अच्छा प्रश्न है और यह सारी गरंथियां आपके मस्तिस्क में पाई जाती है तो पहला ही यहां पे जो हाइपो थैलेमस है यह अनायचिक उपाचैन क्रियों को एक के लिए उत्तरदाई है तो यहां पे हाइपो थैलेमस आपका विल्कुल राइट एंसर हो कि यहां उसमें स्त्रावितर हर्मोन जो होते हैं उसका ने अंतराण करती है और जो :"for मनुस किस उत्तके में जन्म के बाद कोस्यीग विभाजन नहीं होता है 48 का अपसन नंबर बी विर्कुल राइट एंसर होगा तंत्र का तंत्र अगले प्रस्वी की तरह पढ़ेंगे मानोश्रीर की सबसे बड़ी मिस्रित्र गरंथी कौन सी है मिस्टित्र गरंथी का तातपर है वाह और अंत्रिक गरंथी तो इसमें आपसर नमबर कौन से सही होगा तो ये अगनासे गरंथी जो है आपकी ये अंत्रिक और वाह दोनों गरंथियां होती है इसलिए इसको मिस्टित्र गरंथी के नाम से जाना जाता है आपसर नमबर से विर्कुल राइट एंसर है इसी के साथ लेंगे अगला प्रश्ण है डाउन सिंड्रोम से पीडित बेत्ती को किस रोग से गरसित होने की संभावना रहती है तो यहाँ पे आपसर नमबर आपका जो 50 का है वो भी विर्कुल सही हो जाएगा आलजाइमर रोग से वो पेडित होने की संभावना सबसे अधिक रहती है तिक आपसर नमबर भी विर्कुल राइट एंसर हो जाएगा और लेंगे यहाँ पे यह 20 परस्ण जो है 50 से लेकर के 70 नमबर तक यानि 51 से 70 तक जो है यह गडित के परस्ण है गडित के परस्णों को हम लोग स्क्रीप करते हैं जानते ही होंकि आप लोग तो इसको स्क्रीप करेंगे अगर आप लोग को इसको हल परकास करना है तो हमारे टेलिगराम चैनल दाव माश्टर प्रकास क्लासे को वहां से सर्च कर लिजिए और वहां पर जा करके जो है इसके ऊसके वीडियो के आप पीडियाप को वीडियो को ये ढ़िखकते है । तो इसमें लेते हैं 71 परशन को जो तो इसम में पूशा गया है कि सारणात का Czy a सभूनी परियावरिन लुट सू घ्र विरकुल ररी है और ये जो है Regul लोकिस असनकाल में बनाया भी गया था थीक, अगरा प्रस लेते हैं, 72 को, 72 में, यानी 72 में, पूछा गया कि संसार में सबसे पहले, बारूद का आविस्कार कहा हुआ था? तो यहाँ पे बारूत का सबसे पहले जो पर्योग किया था या बिश्कार किया था वो चीन को माना जाता है आपसर नमर भी चीन विर्कुल राइट एंसर हो जाएगा आपका ठीक के लिए आप लोग कमेंट करके इस प्रस्न का बताएंगे एंसर क्या हो सकता है लेकिन यहाँ पर आपसर जो हमारे दौरा बताया रहा है चीन विर्कुल राइट एंसर होगा ठीक आप लोग कमेंट करके अपनी राइए इस प्रस्न पर दे सकते हैं चलिए लेते हैं अगले प तो यहां पे यहां पे गलत है तो यहां पे यहां पे यहां पे आपका राइट रह जाएगा ठीक और माई एक्सपेरिमेंट विद तुरूथ जो लिखे गया है यह महतुमा गांधी के दोरा लिखा गया यह भी सही है ठीक ज़र अगले प्रस्फण की तर बह자 अगला प्रस्फंथ जो है इसको उपनाव से किस उपनाम मतल्ला तो गया इंश्ञ जो है कहां पश्य राज को मसीलो मसालों के बल्ची के नाम से जाना जाता है अच्छा प्रस्ण है, जी प्रस्ण है, केरल है, ठीक, सभी लोग को मालूम ही है, चलिए अगला प्रस लेते हैं, किसके उत्पादन में भारत का पर्थम अस्थान है लॉष्पात दूध, खनी इसते लिया चावल 75 पर आपसे नम़र B दूध के उत्पादन में जो है भारत का अस्ठान पर्थम है लेकिन वहें उत्तर परदेश अपने उत्तर परदेश की बात करते हैं तो उत्तर परदेश पूरे देश में पूरे भारत में पहले असना रखता है दूद उत्पादन में ठीक तो यहां पर भी आपसंद दूद बिर्कुल राइड एंसर होगा आपका इसी के साथ लेंगे अगला प्रश्ण है रिफ्ट घाटी किसका परिणाम है भुकम का वलन का या अपरदन का ये सभी का तो रिफ्ट घाटी जो है ये भुकम वलन तथा परदन जैसी आंतरिक योंग वाह किरियाओं का परिणाम होता है आपसंद नमबर यहां पर डी बिर्कुल सही हो जाएगा अगले प्रश्ण में काउंसा मंगल बुद्ध सुक्र के समान है तारे हैं उब गरा है या चंद्रबा है इसका ताथपर प्रश्ण का यह है कि यह मंगल बुद्ध सुक्र जो है ये क्या है, ठिक सीदा ऐसा पुछने की ये था लेकिन, थ्वढ़ा प्रश्ण को soya को गुमाया है कि आपु कन्फिूज हो जाएं लेकिन आप लोग को कन्फिूज तो होना ही नहीं है ठिक तो ये क्या है, ये एक ग्रा है, ठिक ये यहाँ C action ग्रा सही हो जाएगा अच्छा चलिए अगले तरफ चलते हैं तो यहां पे हैं राज में आपातकाल के समय राज का सासक जो है सासन किसके हाथ में रहता है यदि किसी राज में आपातकाल लग जाता है तो उस समय सासन किसके हाथ में या किस राज की देखरे कौन करता है यही बताना है आपको तो राश्टपती देखता है आपसन नंबर आपका पहला ही राश्टपती विर्गुल राइटेंसर होगा ठिक चलिए एंगला प्रस लेते हैं राज का उचित्तम बिधी अधिकारी कौन होता है 18 जनरल, एड़वोकेट जनरल जनरल या बिधी विभाग का सेकरेटर जनरल तो यहां पे एड़वोकेट जनरल जो है यह आपका सबसे उचितम अधिकारी होता है राज का आपसन नंबर सी बिजो है विर्कुल राइटेंसर होगा एड़वोकेट जनरल ठीक चलिए अगला प्रस लेते हैं अर्थिक समस्या की बात किया जा रहा है यहां पे ध्यान दीजेगा तो इसमें पहला जो अक्ति अधिक जनसंख्या हो जाएगी तो यहां पे आर्थिक जनसंख्या सबसे अधिक प्रभाव डालेगी तो आपसन नंबर पहला विर्कुल राइट एंसर होगा अगला प्रशन है को सिचर कोसल का है जो जिसमें पुछा गया है आपके बिद्यालय में ऐसे छात्र भी पढ़ते हैं जो अपने घरवालों को धनाजन में हात वटाते हैं धनाजन में हात बटाने का तातбर है कि कुछ पैसे कहीं न कहीं किसी न किसी माध्यम से वो भी जो है कमाते हैं ठीक हाँ तो इसलिए ये छात्र परहाई यागरे कार आधी पर यतोचित ध्यान नहीं दे पाते हैं तो ऐसे छात्रों के लिए क्या करना चाहिए चलिए देखते हैं आपसन उमीद है कि आपसन दिख रहा होगा आपको तो इसमें आपसन नमबर पहला ही आपका सही हो जाएगा जो कि मानविय द्रिष्टिकून अपनाएंगे और प्रोसाहन तथा सहाथा देकर उनका मनोबल भी बढ़ते रहेंगे जिससे कि उनकी प्रहाई ना रुकने पाई तिक तो आपसन नमबर पहला विर्कूल राइट अंसर हो जागा इसी के साथ लेंगे अगला प्रस्ट और अगले प्रस्ट में है कि विद्यार्थी जो पहले सीख चुके हैं उसकी पुन्रावित्ति और प्रत्यास्मरण में विद्यार्थियों की मदद करना महत्तपूर्ण है इसमें यही कूँचा गया है आपका नमबर पहला विर्कूल राइट अंसर हो जाएगा जो की नई जानकारी को पूर्व जानकारी से के जोड़ना शीखने की संबर्ओ् बनाता है ठिक तो आपसर नमबर पहला विर्कुल राइट एंसर हो जागा ए और लेंगे अब अगले प्रश्ण में हैं कुछ यदि कुछ विद्यार्थिक अच्छा में अध्यन की पुरावित्ती में नहीं हैं तो आप क्या करेंगे यदि आप एक सिच्छ के अस्थान पे हैं तो आपको करना चाहिए कि उन्हें उनकी रुची अथवा आप अपने बिसे के अनुसार रुची फूर्ण चीजें बताएंगे ठिक तो यहाँ पर डी आपसर आपका इसका राइट एंसर होगा और इसी के साथ लेंगे अगला प्र प्रेच्छ नहीं है तो उसे परिछ्छ अंक परदान करते समय आपको आप क्या करेंगे चलिए देखते हैं क्या करना चाहिए कि यह एक सिच्छ जो है उसे क्या करना चाहिए एक सिच्छ के रूप में घृता है वह तो तो यहां पहला ही आपसनु आपका राईट अंसर हो जाजयागा जो कि किसी पूर्बा ग्रह के कि उसकी उसको आुज़ी बःति मले करेंगे ना कि उसकी अहां पर मिलागा करें ठीक ना कि उसके प्रति जो है गलत मतलब कह सकते हैं नेगेटिविटी सोची जाएगी ठीक तो आपसर नबर पहला राइट एंसर होगा इसी के साथ लेंगे अगला प्रश्न अगला प्रश्न में कहा गया है कि सिच्छर की प्रभाव कारिता में लोगदान देने वाले सकारात्मकारगों वाले विकल्ब का चैन करना है तो कारगों की सूची आपके नीचे दी गई है ये सूचिया है तो यहाँ पे 6 प्रकार की सूचिया है जैसे अध्यापक कोबिसधय का ग्यान तमाम प्रकार के हैं तो चलें देखते हैं अंसर कौन सा वह पर है कि दिया उनु इस अर्थ dram पर होगा जया ग को पहला तो सही था अध्य पका को सब्ससा एगा सब्सक्राइब अगला लेते हैं 6 तो कच्छा सम्यवहार में के संचालन और अनुसरोन में अध्यापक की चमता होनी चाहिए तो यहाँ पी यह तीन सही होगा तो आपसे नंबर D यहाँ पी आपका प्रकुल एक तीन और छे सही होगा इसी के साथ लेंगे अगला प्रश्न अगले प्रश्न मे है एक सिछक को साधन संपन होना चाहिए साधन संपन होनी का आर्थ क्या है यहीं इसमें पूछा गया है चलिए देखते हैं इसका तत straw क्या है तो यहाँ प्रश्न और अ होनी का ठाथ है कि उनको अपने बिद्यार्थियों की समेश्चाओं को हल करने का परियाप्त ग्यान होना चाहिए जब ग्यान परियाप्त होगा तभी तो बच्चे की जो है समेश्चाओं को सालब कर पाएंगे अन्था नहीं कर पाएंगे तो ठीक से आप सुने इसका राइट एंसर हो जाएगा आगला प्रशन है कि सिच्छकों को या सलाह दी जाती है कि वे अपने सिच्छार्थियों को सामोही गतविदियों में सामिल करें क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतरिक यह जो है किसमें स को साहता करती है यह आपका करती है सामाजी करन में आपसर नमर भी बेर कुल राइट एंसर हो जागा अगला प्रशन है अगला प्रशन में पुछा गया है कि परिच्छम यह तनाव नस्पक्षित परभावित करता है यह तत्थ जो है किस प्रकार से संबंध को असपष्ट करता है यह बताना है चलिए आप लोग भी एंसर देते रहें तो इसका पहला आपसन संग्यान भावना विर्कुल राइट एंसर हो जागा ठीक चलिए अगले प्रशन की तरह पढ़ेंगे अगला प्रशन है आधुनिक सिच्छा अधिगम प्रकिरिया में सिच्छक की भूनका कैसी होनी चाहिए आपसन और आइंसर आपको दिख जाए इसलिए हम थोड़ा चोटा कर दे रहे हैं तो इसमें भी पहला ही सही होगा जो कि सीखने ही तू एक अच्छे सुलब करता की भूनका निभानी चाहिए निभाती है ठीक तो आपसन नमबर पहला सही होगा अगला प्रशन है सैच्छिक निर्देशन किस कच्छा में दिया जाना हितकारी होता है तो यह जो निर्देशन दिया जाता है या बताया जाता है तो यह जब छात्र किसी समू में जाने को तयार हो तब यह हज़कारी होता है आपसर नमर भी राइट अंसर होगा अगला प्रिश्ण है बाल मुनुल विज्ञान से लिया गया है जो कि कहा गया है कि ब्यक्तित का पहला प्रकार्यातमक वर्गी करण किसने प्रुष्थत किया था तो यहां पर प्रुष्चत किया गया था यह आपके हिपो क्रेटर्स के दौरा अगला प्रश्चन है कौन सा पिछड़े पन का कारण नहीं है तो यह सबस्त वातावरा जो है यह पिछड़े पन का कारण नहीं है बाकि सभी जो है पिछले पिछले पन का कारण आपके हैं ठीक चलिए दी आपसन राइट अंसर होगा यहां पर अगला प्रस्ण लेते हैं अगले प्रस्ण में है परगत सील परिवारों के बच्चों में आप एक छाक्रित कौन सा प्रेरक अधिक परबल होता है इसमें जो अधिक परबल होता है वो उपलब्धी होती है आपसन नमबस सी उपलब्धी बिरकुल आइटन सरह हो जागा यहां पर इसी के साथ चलेंगे अगले प्रस्ण की तरफ और अगला प्रस्ण में है बुद्धि लब्धी संपर्ते किसने बिक्सित किया है यह बताना है इस प्रस्ण में तो बुद्धि लब्धी संपर्ते को विक्सित करने वाले हमारे मनुपि ज्यानिक है टर्में साब आपसन नमबस सी टर्में बिरकुल राइट एंसर होगा ठीक है और इसी के साथ लेंगे अगला प्रस्ण आप लोग एंसर को देने का पर्यास करें जिससे कि एंसर याद होता चले हम तो बता ही रहे हैं साथ साथ आप लोग भी कमेंड़ बाक्स में अपने उत्तर को लिखे और वीडियो के अंत में आप लोग आवस्य बताएंगे कि आपकी कितने प्रस्ण बन रहे हैं ठीक जैसे नहीं लिपा रहे हैं कमेंड़ बाक्स में कोई प्रस्ण नहीं लेकिन अपने मन में भी एंसर बनाते रहेंगे ठीक तो चलिए 95 का देखते हैं कौन सा आप्सन सा योगा जो की चिंतन प्रारम होने के लिए क्या आवस्यक है जो है इसा ये सबसी आवस्यक है यह आपको को manshya नहीं कर दो आप चिंतन कएसे करेंगे तो कोई अपस्या हो जाएगी तो आप पर विचार करेंगे कि वो दियस्तर में अभिवित्ति में या गतिवाही योगता में ब्यक्तित भेत पाए जाते हैं ठीक तो दी आपसे यह सभी विरकोर राइट एंसर होगा आपका अगले प्रेश्ण की तरह पढ़ेंगे अगले प्रेश्ण में है वाहया भ्यास के अधार पर व्यक्तित का वर प्रेश्ण की संरचना तथा कत्यों में विभेद का परिणाम क्या होना चाहिए तो यहां पर यह जो डिसलेक्सिया है यह आपसे आपका विरकोर राइट एंसर हो जैसे कि डिसलेक्सिया मस्तिष्ण की संरचना तथा कत्यों में विभेद का परिणाम होता है इसका इसी के स अगला परसन तनाव को कम करने के आप परत्च धंग क्या कहलाते हैं अंस तो यह िअगर किसी को और उसह का आप आपको यह वह करना है- और भी आपसन सही होने के साथ अगला प्रशन लेंगे, अगले प्रशन में कौन साइन्स सही होगा, कमेंट करके आप लोग एंसर दें, जिसमें पूछा गया है कि सामान तथा बिशिष्ट कारक सिध्धान्त का प्रतिपादक किसके द्वारा किया गया है? तो ये जो है सामान तथा बिशिष्ट कारक का सिध्धान्त जो दिये हैं, ये इस्पेर्मेन के द्वारा दिया गया था, आपसन नमर भी बिरकुल यहाँ पे राइट एंसर हो जागा, और दुई कारक सिध्धान्त, त्री कारक सिध्धान्त भी नी के द्वारा दिया गया दि इसमें पूछा गया है कि किस अंत्रिक्ष एजन्सी ने सुक्र ग्रह पर अपना पहला आर्बिट इन विजन जो है भीजने की गोंसड़ा की है तो चलिए आपसन भीरिक रहा होगा कौन सा इसका एंसर सही है कमेंट करकी अब लोग बताएंगे तो यहाँ पर ESA, ASEAN, Space Agency जो है यह भीजने का काम करेगा ठीक तो आपसन नमबर भी ESA विर्कुल राइट अगला परस्न है फ्रेंच ओपन 2021 का पूरुस वर्ग का खिताब किसने जीता है तो यहाँ पर फ्रेंच ओपन 2021 का खिताब जो पूरुस वर्ग का जीता है वो नोबाग जोकोबिच की द्वारा जीता गया है आपसन नमबर भी विर्कुल राइट अगला परस्न है आपसन नमबर पहला परस्न लेते हैं अगले परस्न में है यूआ पीयम योजना किस मंत्राला की पहला है तो यहां पे यूआ पीम योजना जो पहल की गई है यह सिच्छा मंतरले के द्वारा की गई है आपसर नमर पहला सच्छा मंतरले आपका राइट एंसर होगा इसी के साथ लेंगे अगला प्रश्ण अगला प्रश्ण है केंद सरकाल ने हाल ही में किस भारतिय राजनेता के जनमती दिवस को प्राकरम दिवस के रूप में मनाने का निर्ण लिया गया है अच्छा प्रश्ण है और प्राकरम दिवस के रूप में जो दिवस मनाय जाता है भी आपको बताना है ठीक अब 56 यहां पर एक ब्ल शुक्य आपका सुवचन बोस और इस प्राक्रम दिवस की बात करते हैं। तो यह जो मना जाता है तेस जनौरु को मना जाता ठीक तो भी आप सन आपका बिर खुर्पर आइचनस होगा। अगला प्रस नहीं राश्टिय युवाद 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 आपके करंट के ही नए जो है करंट अफेर है पुरानी नहीं है ठीक हमारे साथ जो अठोके प्रैक्टिस से रोजाना ऐसे साल परियां आपके प्रिच्छां के लिए महतुपूर्ण होगा यह तर वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी सेयर करें जिसे उनको भी प्रैक्टि प्रेशन को अगले प्रेशन को अगले प्रेशन में पूर्वोत्र भारत का पहला खेलो इंडिया स्पूर्ट को उध्गाटन की साराज में किया गया है यह भी इस आसम नहीं है छोतों हैं यहां पे मेघहाल्य राजहें युद्र संस्ता था किया है तो उसे एक सुन्नौ के आप 보ह सब्ड़ारी प्लाइक कि अब फेस नमर 4 सम्जो किया है अंसे के साथ परशन है भी फिसि एंडियन स्वोर्ट ओमनाल आफ दा आएर को उरसकार ने किसे में संभानित किया कि यह настоящ को चलेंगैं कि यहां पर यह संचो इंदियो उप्सकार्ण 2 जिए 80rint भी इंदियोस में किसी शमानिद किया गया जो है समानित किया गया है सी आप सुनिया पे राइट एंसर हो जाएगा आपका और लेंगे अगले प्रश्न अगले प्रश्न में हाल ही में दुनिया की सबसे बड़ी तैरती हुई सवर उर्जा पर्योजना का निर्माड के संद्रदी पर किया गया है और ये अपने भारत में ही है लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी तैरती हुई सवर उर्जा पर योजना है ये दो देशों के संपर्क से जो है मेल से बनाए एक भारत है और एक आलक देश है ठीक है तो यहां पर जो आपसन सही होगा उससी आपसन नर्मदादी पर बनाया गया ह अगला परिशन है हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा लांच पैड योजना की सुरूआत की गई है तो लांच पैड़ योजना जो शुरुवात किया गया है यह मद्धपरदेश सरकार के द्वारा की शुरू किया गया है अगले प्रश्ण में है बहुष्टाशार को कम करने तथा पारदर्स्टा को बढ़ाने के लिए कि सराज या केंसासित परदेश द्वारा सतरक नागरिक मोबाइल एप लांच किया गया रहाए प्रश्ण है यहां सतरक नागरिक मोबाइल एप का परियोग क्या गया है यह कि कि यहां पर ये जम्मों और कशमीर के दौरह किया गया घुप्र। अग़्ैला प्रश्न है हालई में जारी है नले पाश्पोर्ट सुचकंग डो हजारीकेส में भारत का कौन सा अस्थान प्राप्त हुआ है तो इसमें सबसे प्रतम अस्थान जिसका है वह आप का जापन का है जापान के बाद सिंगापूर दूसरी अस्थान पे है लेकिन इसमें भारत का अस्थान पूछा गया है आपको भारत का अस्थान बताना है ठीक है तो भारत का अस्थान जो है वो आपका 84 अस्थान होगा यहां पे इसी के साथ लेंगे एगले प्रस्ट को अगला प्रस्ट है जन्वरी दो हैरी किसमें सबसे ज्यादा भारतिय प्रवासी किस देश में इस्थित है और यह जो है आपके खाड़ी देशों में इस्थित है जैसे कि कह सकते हैं अरब, सौदी अरब, और अभिया यह सब देश जो है यहीं पे ज्यादा भारतिय इस्थित है और उसका अगर नाम लेते हैं तो यहाँ पे सन्युक्त अरब अमिरात हो जाएगा तो यह पेट्रोलियम मंत्रा लेके द्वारा इसको किया गया है इसका योजन आपसन नंबर सी जो है विरकुल राइट अंसर है ठीक चलिए एकला प्रश्न है हाल ही में रेल्वेव ओर्ड के नए अध्यचियों में सीयों के रूप में किसे निउक्त किया गया है जो सही है आपका रेल्वेव ओर्ड के अध्यचियों सीयों के रूप में जिनहीं नामित किया गया है वो आपके दूसरे हैं और उनका नाम है सुनीत सर्मा ठीक सुनीत सर्मा आपसन यहाँ पे सही होगा लेकिन अभी तूरंत हाद में बदल गये हैं तुहाँ पे तुहत का यह भी हट गये है इनके अस्थान पे वह बिने कुमार तिवारी जो आए है आपसन नreich Small कि यहाँ पे दिया यहाँ नहीं घया है के लिए अगले प्रिश्ण की तरफ बढ़ेंगे एगला प्रिश्ण है देश में खिलाउने के निर्मार के विकास को बरहवा देने के लिए एक इस मंत्राला के द्वारा टाइक थान 2021 का सुवात किया गया है तो इसमें डी आपसन जो की उप्रोथ सभी के द्वारा ये किया गया है जैसे कि सच्छा मंत्राला महिला योंबाल विकास मंत्राला और कपड़ा मंत्राला आज सभी मंत्राला के द्वारा जो है ये किया गया है चलिए अगला प्रिश्ण की तरफ बढ़ेंगे अगले अगला प्रस्ने हाल ही में किसे तमिल नाडू का एक आरतिस्वा जिले के रूप में उद्घाटन किया गया तो तमिल नाडू का जो आरतिस्वा जिला है वो आपका है मैला दुत्तरई ठीक तो यहां पे मैला दुत्तरई जो है यह आपका आरतिस्वा राज है जो कि तमिल नाडू का है ठीक अपसर नमबर पहला यहां पे विरकुल राइट एंसर होगा इसी के साथ लेंगे एकला प्रस्न अगले प्रस्न में है कारावासों के एतिहासिक महत्त को देखते हुए हाल ही में किस राज सरकार ने जेल परियतन की सुरुवात की है सभी को मालूम है अच्छा प्रस्न है तो यह महराष्ट के सरकार के द्वारा किया गया है आपसर नमबर पहला ही विरकुल राइट एंसर होगा ठीच चलिए अगला प्रस्न है किस रेलवे जोन ने 3.5 किलो मीटर लंबाई की सबसे लंबी मालगारी वासुकी जिसका नाम है उसको लांच किया है तो यह दच्छिड पूर मद रेलवे ने किया है इसी के साथ लेंगे गला प्रस्न देश का सबसे बड़ा मल्टी माडल लाजिस्टिक पार्क किस राज में बनाया जा रहा है तो यह जो बनाया जा रहा है यह आपका बनाया जा रहा है एहम्दाबाद में ठीक यह देश पूरे भारत का सबसे बड़ा जो है मल्टिमाडर लाजिस्टिक पार्क होगा ठी आपसर नमबर भी बिरको राइट एंसर है यहाँ पे इसी किसा तगला प्रशन है पहले प्रशन को पर लेते हैं अच्छा साथ मिल लेते हैं हाल ही में भारत के किस पनोसी देश में राष्टपती यों प्रधान मंत्री को गिरिपतार कर वहां की सेना ने तखता पलट कर एक साल के लिए आपातकाल की गोंचड़ा कर दी है तो भारत का पनोसी देश तो वो है ही जहां पे राष्टपती और प्रधान मंत्री को गिरिपतार कर लिया गया है और आपात काल लगा दिया गया है ठीक है तो यह है आपका अपना मियामार और अगर मियामार की राजधानी की बात करते हैं तो मियामार की राजधानी कौल श्यू है कमेंट करके आप लोग अंसर बताएं इसका अंसर कमेंट बाक्स में देंगे ठीक चलिए गला प्रस लेते ह योवेरी मुसे ने भी हाल ही में किस देश के राश्टपती बने हैं तो म्यामार की राजधानी जो है वो नए पीता है ठीक है नया रचेगा नए पीता नए पीता कहीं मिलेगा नए पीता कहीं मिलेगा ठीक नया रखेगा तो 125 में आपसन नंबर जो नए राष्टपती बने हैं वो देश है आपका युगांडा ठीक आपसन नंबर जो है सी विर्कुल राइट एंसर है इसी के साथ लेंगे अगले प्रश्न में है हाल ही में गुलाम मुस्तफा खान का निधन हो गया तो यह गुलाम किस चेत्र से हैं साहत से सास्त्रीय संगीत्ः से या मूर्तिकला से तो यहां पर स्ब्रश् involved जो है वो दोग्त सास्त्रीय संगीत से है आपसन नंबर में इसका आयोजन भी हुआ है यह भी ध्यां रखिएगा कभी कभी अस्थान भी पूछ लेता है तो यह अपसंद इसका सी सयोगा भारत और फ्रांस के मद्द यह चला है अगला प्रशन है कि सब्यक्ति को डाक्टर एपी जे अब्दुल क्लाम बैग्यानिक पुरसकार दोहज अगला प्रशन का और इसी के साथ अगला प्रशन है सहर को पालितीन मुक्त बनाने के लिए किस नगर निगमने के द्वारा फैला बैंक की सुरुवात की गई है अच्छा प्रशन है और पुराना करेंट अफेर भी है लेकिन यह इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपने उत्तर परदेश से जुड़ा हुआ है और यह लखनो है आफसर नंबर पहला ही लखनो विर्कुल राइट एंसर हो जागा ठीक चलिए लेंगे अगला प्रशन है अगले प्रशन में है गरह मंत्री अमिसा ने किस छेतर के लिए सिंगल बिंडो क्लियरेंस सिस्टम की सुरुवात की है खाई टो को importantes तो यह को अला खदान के लिए किया गया है आपसर नंबर पहला वीर्पुल राहइट एंसर हो जाएगा और बात करते हैं हमिसा की तो मिसा मेंसर के में मंत्री यह भी यहां पर देखने को बताना हैρά siguव不知道 नहीं चलिए गरह मंत्री ही इस अगले प्रश्ण की तरफ आपको यहां मिलेगा यहां पी कीवलै को बताएंगे आप लोग इसके प्रश्ण को शाल करेंगे देखेंगे यह आप लोग जैसा भी होगा कमेंट करके कमेंट बाक्स में जरूर बताएंगे तो 131 का आपसन नंबर जो सही होगा वो डी आपसन आपका विर्कुल राइट अंसर हो जाएगा और बढ़ेंगे 32 के तरफ 32 में जो आपसन सही होगा 132 का वो 32 पहला ही आपसन यहां पे उत्तर कोई मतलब नहीं रहेगा ठिक चलिए 133 की बात करते हैं तो 133 का आपसन जो सही हो जाएगा वो आपसन भी पश्चिम विर्कुल राइट अंसर होगा वहीं पे लेते हैं 134 को तो 134 में कथन निसकर्स है और उसके बाद फिर आपसन को भी साथ साथ देख लेते हैं चलिए प्रिश्च का आपसन जो सही होगा वह पहला आपसन आपका विर्कुल राइट अंसर हो जाएगा है ठीक यह वाला कि वल निसकर्स का पालन करता है अगला प्रश्चन है 135 यह भी सेम है कथन और निसकर्स का ही कथन और धारना के द्वारा इस प्रिश्चन को बताया गया है तो 135 का जो सही हो जाएगा वह आपका सही है सी आपसन सही होगा यहां ठीक जहां रखेगा ना तो एक धारना नहीं थै ना ही दो कोई भी नहीं है अगला प्रिश्चन लेगे और अगले प्रिश्चन जो लिएंगे हम यह कंप्यूटर से संबंदित है इसके भी पाउंच प अचल जो है यह प्रोग्राम संब्रावियर प्रोग्राम होता है ना कि हाडवर आप्सन नंबर डी आपका बिर्गूल राइट एंशर हो जाए बैए हां पर जिसको यह विर घार प्रिश्चन लोग अपनी हाथों से अश्पर्स कर सकते हैं लेकिन अगर कुछता है तो इसक और क्या कहा जाता है तो इसको इस पैम भी कहा जाता है ठीक आपसर नंबर जो है आपका डी बिर्कुल राइट एंसर होगा जैंक इमेल को जो है इसमें के नाम से भी जानते हैं यही साथ अगला प्रशन है एक डिश्टल घड़ी में किस प्रकार का कम्प्यूटर हो सकता है तो यहां पर जो डिश्टल घड़ी होती है उसमें जो कम्प्यूटर हो सकता है इंबेड़ेड कम्प्यूटर उसको उसमें हो सकता है आपसर नंबर डी इंबेड़ेड़ेड कम्प्यूटर विर्कुल राइट एंसर हो जागा ठीक आओ यह डिश्टल घड़ी के रूप में जानी जाती है इसी के साथ अगला प्रश्ण है इमेल पते के दो भाग कौन-कौन से होते हैं चलिए आप्सन भी दिख रहा होगा तो इसमें जो दो भाग होते हैं वो पहला आप्सन सही होगा वो उपियोग करता का नाम यूम डोमेन का नाम होता है ठीक आप्सन नमबर यहां पर डी बिरकुल और राइट एंसर होगा अगला है मेन्यू में किस की सूची होती है मेन्यू में जो सूची होती हो किस की सूची होती है तो वो कमांड की सूची होती है ठीक जो मेन्यू होता है वहां पर कमांड की सूची होती है ठीक आप लोग कंप्यूटर चलाते होंगे जानती होंगी नहीं चलाते हैं कहीं देखे भी होंगे तो वहां पर कमांड होती है यहां पे D option आपका राइट एंसर होगा और यहां पे आप जीवन का उसल प्रबंधन यूम अब बिलती के प्रश्णों को देखेंगे तो अभी प्रेणा पहला प्रश्ण जो है इसका 141 वाँ इसमें अभी प्रेणा क्या है इस प्रश्ण का जिक्र किया गया है बहुत पढ़ते आए हैं आप लोग बताईए अभी प्रेणा क्या है तो अभी प्रेणा जो होती है उसमें बालकों की नई बाते सीखने को उकसाती है यही आपकी अभी प्रेणा है ठीक तो आपको भी अगर अभी प्रेणा है तो आप कुछ नहीं कर रहे हैं या कुछ देखते हैं तो अगर आपको प्रेणा है उसमें करने का तो आप खुद की क करेंगे ठीक जुлять लेंगे पूछ राप्त करने ही तू सिछछक को उनके साथ कैसा ब benevol करना चाहिए हैं तो इसमें जो 시청 को उनके साथ होचाई वह मित्र जैसा ब benevol करना चाहिए ठीक है तो आपने बव्योर मित्र जैसा ब様 करना चाहिए बंहांपे विर्कल राइट एंसर हो जागे, जिससे छात्रों का विश्वास उनको पराप्त हो जाए, आपसन नमबर B, बिर्कुल राइट एंसर था, इसका इसी के साथ लेंगे अगला प्रस्ट, अगले प्रस्ट में पूछा गया है कि भैं और डंड का प्रभाव बच्चों को अनुसासन हीन बना सकता है, सही बात है, तो इस कथन से आप क्या समझते हैं? जब यह सही है तो इसमें लोग जो है अंसिक रूप से सहमत होंगे, ठीक तो B आपसन सांसिक रूप से सहमत होंगे, ज्यादा नहीं ठीक, तो B आपसन बिर्कुल इसका प्रश्ण का, इसी के साथ लेंगे अगला प्रश्ण, और अगला प्रश्ण है, कच्छा में अनुसासन हीनता की समस्चा पैदा होने की आसंका रहती है, यदि अच्छा किस परकार से हो सकती है, तो चलिए बताइए एंसर, आप लोग कौन सा इसका एंसर सही होगा, एक घंटे से लगातात, बोलते बोलते, गला बैठने के गगार पे है, बताइए कमेंट करिए आप लोग इसका कौन सा एंसर सही है, तो यहाँ पे B आपसन बिर्कुल राइट एंसर हो जागा आपका, जो बच्चों को बेस्तर रखने के लिए पूरा काम ना दे, काम ना दिया जाए, यहाँ पे जो है, सबसे ज़्यादा आसंका रहती है, ठीक, तो आपसन नंबर B आपका वेरकुल राइट एंसर हो जागा इस प्रस्चन का, और इसी के साथ लेते हैं अगला प्रस्च, अगले प्रस्च में हैं अच्छे परिवारित परिवेश वाले बच्चों ही आगे बढ़ पाते हैं, इस संदर्व में आपका मत क्या है, ऐसा कुछ नहीं है, हाँ यह है कि वो थोड़ा सही होते हैं, लेकिन यह आपसन जो है, देखते हैं पहले परिवार अच्छा होगा, तो उसका परिवेश जो होगा, वहां पे जगडे लड़ाई नहीं देखने को मिलेगा, ठीक, तो इसलिए यह हो जो है, सही हो जाएंगे, ठीक, तो आपसन नमबर यहां पे, सी बिल्कुल राइटेंस है, इसका, इसी के साथ लेंगे अगला प्र तो यहां पे पहला, दूसरा, तीसरा सभी सही है, तो तीनों तो सही नहीं होगा, तो इसलिए उप्रिवेश सभी सही हो जाएंगे, यानि कि आपसन नमबर यहां पे राइटेंस है, ठीक, उप्रिवेश सभी, इसी के साथ अगला प्रशन है, काच्छा में बच्चों की सार प्रशन में पूशा गया है, तीन या चार वर्श के बालक के लिए उचीत डंड क्या हो सकता है, यदि कोई तीन या चार साल का बालक है अगर उसको डंड देना है तो किस परकार से डंड दे सकते हैं जो उचित है तो उसे कहेंगे उसे जो है डंड देने के लिए उसे उसकी माता की अपेक्छा उपेक्छा कब है दिलाना चाहिए माता की उपेच्छा कब है के ततपर है कि आपकी माता को जो है हम बता देंगे कि आप ऐसा करते हैं उससे माता कब है देना चाहिए या और किसी करने ठीक तो यहां पर आपसर नंबर भी बिर्कुल राइट एंसर होगा चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं और यह 150 वा प्रस्ण है और इस प्रैक्टिस सट का यह आखरी प्रस्ण है आप लोग इस प्रस्ण के बाद आवसर बताएंगे कितने प्रस्ण आपके यहां पर सही हुए है तो चलिए लेते हैं प्रस्ण को पहले उसी सिच्छक को समाज में वास्तविक मानसमान मिलता है मिलना चाहिए जो तो चलिए देखते हैं किस परकार का सिच्छक हो जिसको समाज में वास्तविक मानसमान मिलना चाहिए तो इसमें जो अपने पद के दाइत का निर्वाहन इमांदारी और निष्टा से करता हो उस अध्यापत को हो मान सम्मान वास्तिविक्त तक से मिलनी चाहिए आपसर नमबर D यहाँ पी आपका राइट एंसर हो जागा है और यहाँ पे हम लोग 150 प्रशनों को साल्व कर चुके मिलेगे अगले प्रेक्टिस उने दाथ तब तक के लिए धन्यवाद